तो ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। खबरों में आगे बढ़ेंगे। यूपी के जेल राज्य मंत्री Dharamveer Prajapati ने कहा है कि पहले से बेहतर करने की कोशिश करेंगे। Dharamveer Prajapati से खास बातचीत की News State संवाददाता अविनाश सिंह ने।
Dharamveer Prajapati को प्रदेश का नया जेल मंत्री बनाया गया है। इस वक्त Dharamveer Prajapati जी हैं मेरे साथ। सर, जेल जैसा विभाग आपको दिया गया है, एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण विभाग माना जाता है। जेल सुधार की बात लगातार पिछले कई सालों से चल रही है। क्या कुछ प्राथमिकताएं होंगी बतौर इस मंत्रालय में आप?
देखिए, रात कल शाम को अलर्ट हुआ है। अब वो थोड़ा समझ लें और समझने के बाद में जितना हो सकेगा बेहतर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता बेहतर करने का प्रयास करता है और भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता एक समाज सेवा के लिए राजनीति में आता है और हम भी पिछले 5 साल के जो कार्यकाल हमारा रहा है उससे और बेहतर करने का प्रयास करेंगे।
एक आखिरी सवाल सर ये है कि कैबिनेट गठन के साथ साथ विभाग बंटवारे में भी भाजपा ने सबको चौंकाया है, सबका जो प्रेडिक्शन है वो फेल हो चुका है।
तो ये इसी नेतृत्व का वो है निर्देश और हम लोग उसका पालन करेंगे।
ठीक है सर, thank you. तो मेरे साथ थे जेल मंत्री Dharamveer Prajapati. चूंकि पहले अगर हम पिछली सरकार की बात करें तो माटी कला बोर्ड के अध्यक्ष हुआ करते थे। विभाग बंटवारे के बाद इनको जेल दिया गया है। इनका ये कहना है कि चूंकि अभी कल ही विभागों का बंटवारा हुआ है, थोड़ा समय लगेगा विभाग को समझने में और उसके बाद जो भी विभाग में अच्छी चीज़ें हो सकती हैं उसको लागू करने का काम किया जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट सैफुल हसन के साथ अविनाश सिंह, न्यूज़ नेशन, लखनऊ।
और इस बीच लखनऊ से बड़ी खबर, विधानसभा पहुंचे अब्बास अंसारी। शपथ लेने विधानसभा पहुंचा अब्बास अंसारी। मुख्तार अंसारी का बेटा है अब्बास अंसारी। ये बड़ी जानकारी, विधानसभा में अब्बास अंसारी शपथ लेने पहुंचा है। तो जिस तरह से चुनावी नतीजे सामने आए उसमें जीत अब्बास अंसारी ने हासिल की है और अब शपथ लेने के लिए मुख्तार अंसारी का बेटा अब्बास अंसारी विधानसभा पहुंचे। खबरों में आगे बढ़ेंगे। वाराणसी को सरकार का एक और तोहफा, बड़ी जानकारी। काशी से वैष्णो देवी के लिए शुरू होगी हवाई सेवा। आज के बजाय 2 अप्रैल से शुरू होगी हवाई सेवा। तो तकनीकी खराबी के चलते 2 अप्रैल से सेवा शुरू होगी। काशी से 1 घंटे 35 मिनट में पहुंचेंगे वैष्णो देवी। हफ्ते में 3 दिन फ्लाइट की सुविधा यहां पर मिलेगी। श्रद्धालुओं के लिए ये बड़ी खबर है और एक बड़ी खुशखबरी। और इस बीच वाराणसी से एक और बड़ी खबर, पीएम आवास योजना में बड़ी लापरवाही देखने को मिली है। डीआरडीए के परियोजना निदेशक का आदेश, 2 ग्राम पंचायत अधिकारियों को वेतन रोकने के आदेश दिए गए हैं। ब्लॉक बड़ा गांव के बीडीओ को चेतावनी पत्र भी इस संदर्भ में जारी किया गया है। वाराणसी से बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। ये जिस तरह से बड़ी लापरवाही सामने आई पीएम आवास योजना में, उसको लेकर ये सख्ती यहां पर दिखाई गई है। तो डीआरडीए के परियोजना निदेशक का आदेश है कि 2 ग्राम पंचायत अधिकारियों का जो वेतन रोकने के आदेश दिए गए, तो साथ ही एक चेतावनी भरा पत्र भी जारी किया गया है ब्लॉक बड़ा गांव के बीडीओ को। खबरों में आगे बढ़ेंगे। पेट्रोल और डीजल की कीमतें आज फिर बढ़ गई हैं। जायजा लिया News State संवाददाता निखिल शर्मा ने।
पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों ने एक बार फिर आम आदमी को परेशान कर दिया है। पेट्रोल एक बार फिर 100 के पार पहुंच चुका है। इससे पहले भी पेट्रोल ने 100 रुपए तक की छलांग लगाई थी, लेकिन उस दौरान सरकार ने वैट में अपनी हिस्सेदारी कम कर ली थी, जिसकी वजह से पेट्रोल और डीजल की कीमतें नियंत्रित हो गई थी। लेकिन चुनाव के बाद लगातार पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ रही हैं। 8 दिन में 7 बार बढ़ चुकी हैं और पेट्रोल इस वक्त 100 रुपये के पार पहुंच चुका है, तो वहीं डीजल 91 रुपये के पार पहुंच चुका है। इसकी वजह से महंगाई बढ़ना तय माना जा रहा है। जिस तरह से 8 दिनों में 7 बार पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ी हैं, इसकी वजह से जो ट्रांसपोर्टेशन कास्ट है वो बढ़ेगी, लिहाजा महंगाई भी तेजी से बढ़ जाएगी। लखनऊ से दीपक राणा के साथ निखिल शर्मा, News State Uttar Pradesh.
तो वहीं 22 मार्च से शुरू हुआ पेट्रोल डीजल के दामों में इजाफे का सिलसिला आज भी जारी है। गाजियाबाद में पेट्रोल 100 रुपए के पार पहुंच गया है, जबकि डीजल की बात करें तो ये 91.67 रुपए प्रति लीटर बिक रहा है। बढ़ते दामों का असर आम आदमी के जीवन पर पड़ रहा है। लोगों में नाराजगी है और तो वहीं गुस्साए लोग ये कह रहे हैं कि बढ़ती कीमतों का खामियाजा बीजेपी को 2024 में होने वाले आम चुनावों में उठाना पड़ेगा।
गाजियाबाद सहित दिल्ली एनसीआर में पेट्रोल 100 के पार पहुंच चुका है। आज एक बार फिर से पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी हुई है। दरअसल पेट्रोल 80 पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ है, तो वहीं डीजल 70 पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ है। 80 पैसे प्रति लीटर बढ़ोतरी के बाद गाजियाबाद में पेट्रोल की कीमतें 100 रुपये 7 पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गई है और जिसका सीधा असर आम जनता पर पड़ रहा है। आपको बता दें, बीते 8 दिनों के अंदर आज 7वीं बार पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा हुआ है। क्या कुछ कहना है लोगों का जो पेट्रोल भरवाने के लिए यहाँ पहुंच रहे हैं, उनसे बात करते हैं। सर, पेट्रोल 100 के पार हो गया है, कुछ कहेंगे? क्या इसे असर नहीं पड़ रहा है?
महंगाई से सर क्या, कितना भी कर लो भाई साहब, गवर्नमेंट को कोई रोक सकता नहीं रोक सकता ना। जो महंगाई है, कुछ अच्छाइयाँ भी हैं, कुछ बुराइयाँ भी हैं।
सर, पेट्रोल गाजियाबाद में 100 के पार पहुंच गया है और बीते 8 दिनों में आज 7वीं बार कीमतें बढ़ी हैं, क्या कहेंगे सर?
क्या कहेंगे, जब तक गवर्नमेंट रहेगी जब तक तो ऐसी होगा, अभी और बढ़ेगा ये।
अभी और बढ़ेगा?
हाँ बिल्कुल, लोग गाड़ी से स्कूटी पे घूम रहे हैं आजकल, ये हाल हो गया है।
तो सर, महंगाई बढ़ने से घर के बजट पर कितना असर पड़ता है?
पूरा पड़ा है, क्यों नहीं पड़ा है, सब चीज़ महंगी हो गई है। जब पेट्रोल के दाम बढ़ गए तो सब्जी लो, सब खाना वाना जो भी है, हर चीज़ बढ़ गई है सर।
तो घरेलू हर सामान महंगा हो रहा है और सीधा असर आम जनता की जेब पर पड़ रहा है। लगातार पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा देखने को मिल रहा है। देखना होगा पेट्रोल और डीजल की कीमतें कहां जाकर रुकती हैं, क्योंकि बीते 8 दिनों में 7वीं बार आज पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा हुआ है। वीडियो जर्नलिस्ट पुनीत के साथ हिमांशु शर्मा, News State, गाजियाबाद।